हलो दोस्तों आप लोगों का अपना चैनल स्टुडी पाइंट पर हर्दिक सागत है आज आप लोगों को प्लाइंट वीडिंग सब्सक्राइब करें ताकि आने वाला वीडियो आप लोगो सबसे पहले तो बताएंगे कई जीतं वाकी हैं कई हार वाकी है अभी तो जिन्दगी का सार वाकी है कई जीतं की अभी के यह तो पुरी किताब भाकी है जब एक पौदो का संक्रन आप था अप्रतीव gelmiş मेन के यह प्रतिव प्रियोग रोग रोधी प्रजातियों को कि इस्तांत्रित करने के लिए किया रहता है जिस प्रजात में इस्तांत्रित किया रहता है उसे क्या कहते हैं आधाता जनक आधाता कहते हैं जो प्रजात इस्तांत्रित करते उसे दाता कहते हैं आप लोग को बतारनागी प्रथम बर्स में प्रभावी और अप्रभावी जब इसका संक्रण करते हैं उक्टा गराही प्रझाथ एंप Ugh cual विभार कराएंगे जो ता नावर्थी रॉक्वारेंट और लिए बैदोन को का ऑन्त करते हैं प्रतीव संक्रण करते हैं लकर आपिवर्स किसंक्रण करते जाता है एक एक समान की उक्टा रोधी पॉल्टा रोधी पोदो का का वरण उक्टा रोधी पोदो का वरण किया प्रजाद का प्रतीक संक्रण वरण किये प्रजात का क्या प्रतीक संक्रण क्या प्रभावी प्रता रोधी प्रता इसका हम प्रता प्रतीक संक्रण कर आते हैं तो då साथ जाता है मैं न साथितना कि प्रतिक संक्रण ऊतों कि Ampeミ क्रीधो को कि जाएहा था जा द रिकवारेंट निए टिन की क्रियाओं को दोराया जाएगा किया कि तक क्रियाओं को दोराया जाते हैं जब तक फसल में क्या 98-95 प्रसेंट तक में प्राप्त नहीं है तो इसमें का पंचम बर्स कि पंचम कि भी सी थ्री कि पिर से क्रियाव को क्या करेंगे दोहराएंगे क्यायं के रिक्राइट पिरेंट इसको साट किट में लग्रियाओ को दोघ्य मैं फिर ऐस consumption क्रियाओ को दोघ्य है कि बीसी है कि आख को भी एक उहां खिल राइंगे दे फिर क्या करेंगे से कुरियाओ को नो परफट में प्राफ्ट। जा स्टभ सम्भर्स में उक्टा रोधी पुर्जाति का भरन और सवपरागित करना स्टम बर्स रूदी पुरजातियों का बीजिए सव परागित करना अश्टम पर्स in the members in a bc6 कि इसका क्या है कि इसका क्या करें संक्राण किया हुम जिए इसका क्या प्राप्त हो गया तो हम क्या घर इसमें क्या यह ते उक्ता रोधी इस पोदो का सेलेक्षिन पूदो का सिलेक्शन एब हम सोव परागित करना क्या सोव परागित सोव परागित सोव परागित करना सोव परागित करना जो हम सोव परागित करना सोव परागित पूदो का क्या किया जाता है कि उनको बीज को अलग अलग रखना सोव परागित n Excuse me so हैं बीज को तो अलग अलग रखना लग कैने जब हम अलग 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 तब लись रख में किया तक एक सिंगल पादब करें हैं और उग Islands प्रुद्ध संतत्यदतिय उम्हा रहाएं को को आसे होता है जो पॉदोय कि अंतै तो तो पॉद्ध अप्र पादप संतत्यों मैं उगाना क्या बता है क्या क्या प्रजात एक के समान उक्टा-रोधी पूर का वरन्य प्रजात यह के समान उख्टा रोधी पूदो का वरण के जाता है फुर्जात ओए के समान वह पोधो का वरण प्रजात एक के समान उक्टा रोधी पोधों का जब बरण फिर उक्टा रोधी पोधों का जो बरण कर ले जाता है फिर दसवे बर्स में क्या गयाता है उक्टा रोधी पोधों को क्या सिंगल पादप संदतियों में उगाना क्या सिंगल दसम बर्ष दसम बर्ष इनको कर उक्टा रोधी पोधो को सिंगल पाधर संत्रत्यों में उगाना संत्रत्यों में उगाना कि संत्रत्यों में उगाना निया वर्ष दसम ड़े क्या बतार दसमाने प्रवियृ संत्रत्त्यव पंज में काटना कि प्रजाते्चती 350 प्ऱियृ स्टेक समान कि पुझ में काटना कि किता है उक्टा रोधी पुदो का सिंगल पाधव सुनतितिएं उगाने के बाद प्रजात एक समान क्या करता है पुंज में होได้ काड़ना पुंहें काड़ना गुर्फ गारवा प्रनेजे चया वर्णे और के था सब्सक्राइब काड़ने होजे वह जार होजा गाना प्रजात एक साथ लगाता गाति लाजाएंगो एक पी वह तक लगाना को IOS4 लगाना और बार्वे बर्स में प्योर फसल प्राप्त हो जाती है वार्वे बर्स कि पुर्वावी जो प्रभावी जो है उक्टा ग्राही प्रजात यह है और बीक है उक्टा रोधी जिसमें क्या रोग लगे होते हैं और इसमें आवरती और ती क्या आवरती वह जिनको बार बार प्योग के सब्सक्राइब संक्रंट्र करते हैं जिए फिर्टी ने ने करते हैं न करते हैं और प्रिटीक का प्रतिक 52 कि आख से K rather से स्टम बर्स में क्या कुछ तभात ऑने के बाद नोटार रोदी पोड़ो इस लेक्शन क fix अक्रोदय पोड़ का स्लेक्शन और सवफ्रागित के प्रागित के स इंगल पादफ संथ्यू guitar में अगां सुथ प्रजात एक समान Anbas 2 version का स्ट में उगाए जाता है और जब सब्सक्राइब पूरी वराइटी हमें एक नई किस्म प्राप्त हो गई इसे बेकराश मिथड का प्रभावी जनक से समझ के कोशन हल हो गया थैंक्यू धन्यवाद